हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my KC point में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे lucent GK History का Practice Set नंबर 29 और इसमें जितने भी प्रश्न होंगे सभी प्रश्न मुगल साम्राज्य से संबंधित प्रश्न होंगे। पहला प्रश्न है, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो बाबर मुगल वंश के संस्थापक था। बाबर ने मुगल वंश की स्थापना के साथ ही पद बादशाही की भी स्थापना की थी, जिसके तहत वहां के शासक को बादशाह कहा जाता था। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेंगे और उस इंपॉर्टेंट फैक्ट से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उन तरह के सभी प्रश्नों को इसमें दिया गया है, ताकि आने वाले एग्जाम्स में एक भी प्रश्न न छूटे। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, बाबर का जन्म कब हुआ था? बाबर का जन्म फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में बाबर का जन्म हुआ था। इसके पिता का नाम उमर शेख मिर्जा फरगाना नामक छोटे राज्य के शासक थे और बाबर फरगाना की गद्दी पर आठ जून, आठ जून चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में बैठा था। फ्रेंड्स, इसी के साथ ही नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर ने बादशाह की उपाधि कब धारण की थी? तो बाबर ने 1507 ईस्वी में बादशाह की उपाधि धारण की थी, जिसे अब तक किसी तैमूर शासक ने धारण नहीं की हुई थी। बाबर के चार पुत्र थे, हुमायूं, कामरान, अस्करी तथा हिंदाल। नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? तो बाबर ने 5 बार भारत पर आक्रमण किया था। बाबर का भारत के विरुद्ध किया गया प्रथम अभियान, प्रथम आक्रमण 1519 ईस्वी में यूसुफ जाई जाति के विरुद्ध हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था और इस प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच युद्ध हुआ और इस युद्ध में जी-, जीत हुई थी बाबर की। नेक्स्ट प्रश्न है, 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी? तो लोदी वंश को पराजित करके वहां पर मुगल साम्राज्य की नींव डाली 1526 ईस्वी में। फ्रेंड्स, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने पहली बार तुगलमा युद्ध नीति एवं तोपखाने का प्रयोग किया था।
नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर ने प्रसिद्ध तुलगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया? तो पानीपत के प्रथम युद्ध में किया गया था और इसी युद्ध में तोपखाने का भी प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस युद्ध में जीतने के उपरांत बाबर ने खजाने का मुंह अमीरों, सगे संबंधियों आदि के लिए खोल दिया और इस उदारता के लिए उसे कलंदर की उपाधि दी गई थी? तो पानीपत की प्रथम युद्ध जब 1526 ईस्वी में जीत गया तब उन्होंने अपने सगे संबंधियों के लिए सारे खजाने का मुंह खोल दिया था और इसी के कारण उसको लोगों के द्वारा कलंदर की उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, खानवा का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो खानवा का युद्ध राणा संगा और बाबर के बीच हुआ था और यह 17 मार्च 1527 ईस्वी में हुआ था और इसमें विजयी कौन हुआ था? तो बाबर विजयी हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर की मातृभाषा क्या थी? बाबर की मातृ मातृभाषा तुर्की है। नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर की आत्मकथा बाबरनामा की रचना किसने की? तो बाबर ने ही बाबरनामा की रचना की थी। फ्रेंड्स, इससे संबंधित जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं उस फैक्ट को भी जान लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, बाबर की मातृभाषा तुर्की तो थी, लेकिन वह अरबी और फारसी भाषा का भी ज्ञाता था और बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा को तुर्की भाषा में रचना की थी और इसका अनुवाद आगे चलकर फारसी भाषा में अब्दुल रहीम खानखाना के द्वारा किया गया था। अपनी आत्मकथा में बाबर ने औपचारिक बागों की योजनाओं और उनके बनाने में अपनी रुचि का वर्णन भी किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर का उत्तराधिकारी कौन हुआ? तो हुमायूं बाबर का उत्तराधिकारी हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, चार बाग बनाने की परंपरा की शुरुआत किसके समय से हुई? तो अकबर के समय से हुई। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? तो शेर शाह सूरी के द्वारा बनवाई गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? तो उसने बुलंद दरवाजा का निर्माण कराया था। नेक्स्ट प्रश्न है, आइन ए अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति किसके द्वारा लिखी गई थी? अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, पानीपत की दूसरी युद्ध किसके बीच हुई थी? तो पानीपत की द्वितीय युद्ध अकबर और हेमू के बीच हुई, जो कि 5 अप्रैल 1556 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, दीन ए इलाही नामक नए धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो यह अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी जिसने बरार को अकबर को सौंपा, किस राज्य में, किस राज्य से संबंधित थी? तो अहमदनगर से संबंधित थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मुस्लिम शासक व्यवस्था में मन मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? तो यह अकबर ने प्रारंभ किया। नेक्स्ट प्रश्न है, अपने काल के महान संगीतज्ञ तानसेन जिसके दरबार में, वह किसके दरबार में थे? यह जो तानसेन थे यह किसके दरबार में थे? तो यह अकबर के दरबार में थे। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी? फारसी भाषा थी मुगल काल की राजभाषा। नेक्स्ट प्रश्न है, किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? तो पानीपत के प्रथम युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी। नेक्स्ट प्रश्न है, किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी? तो तो अबुल फजल ने अकबर की जीवन कथा लिखी। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मुगल शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपनी डायरी में किया है? तो यह बाबर ने किया है। फ्रेंड्स, अभी हमने बताया कि बाबर ने जो अपनी आत्मकथा बाबरनामा तुर्की भाषा में रचना की थी, उसी में लिखा हुआ था, लिखा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है, शेरशाह की महानता का द्योतक क्या है? तो प्रशासनिक सुधार शेरशाह की महानता का द्योतक है। नेक्स्ट प्रश्न है, हुमायूंनामा किसने लिखा था? तो गुलबदन बेगम ने हुमायूंनामा लिखा था। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस भाषा से, वह किस नाम से जाना जाता है? तो वह रज्मनामा के नाम से जाना जाता है। वह महाभारत जो था, जिसे अकबर के शासनकाल में महाभारत का फारसी भाषा में जो अनुवाद हुआ था, उसको रज्मनामा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को गिराया था? तो मोहम्मद शाह ने गिराया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह द्वितीय अंतिम मुगल सम्राट था। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर ने, अकबर के शासक काल में, अकबर के शासन काल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो डोटरमल डोटरमल उत्तरदायी था।
नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर द्वारा बनवाया गया उपासना भवन अर्थात पूजा गृह का क्या नाम था? तो इसका नाम इबादत खाना था, जो अकबर के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासनकाल से संबंधित थे? तो ये अकबर के शासनकाल से संबंधित थे। नेक्स्ट प्रश्न है, किस युद्ध में बाबर ने जिहाद अर्थात धर्म युद्ध का नारा दिया, तमगा नामक कर को समाप्त किया और युद्ध जीतने के उपरांत गाजी अर्थात धर्मो धर्मोयोद्धा की उपाधि धारण की? तो खानवा के युद्ध में उपाधि धारण की। नेक्स्ट प्रश्न है, मुबैयान नामक पद शैली के जन्मदाता बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी? तो यह तुर्की भाषा में लिखी। नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक था? तो यह फरगना का ही शासक था। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगल साम्राज्य के ऋणीकरण के दृष्टिकोण से सबसे निर्णायक युद्ध कौन हुआ था? तो खानवा का युद्ध हुआ था। एक खानवा का युद्ध 17 मार्च 17 मार्च 1527 ईस्वी में हुआ था। राणा संगा और बाबर के बीच हुआ, जिसमें बाबर की विजयी हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, चौसा का युद्ध किनके बीच हुआ था? ये चौसा का युद्ध शेर खां और हुमायूं के बीच 25 जून पंद्रह ईस्वी को हुआ था। उसी समय इसी युद्ध के बाद शेर खां ने शेर शाह की पदवी धारण कर ली थी। नेक्स्ट प्रश्न है, हुमायूंनामा की रचना किसने की थी? तो हुमायूं की हुमायूंनामा की रचना गुलबदन बेगम के द्वारा की गई थी। यह भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं और इन सभी प्रश्न आपके नेक्स्ट एग्जाम्स में पूछे हुए प्रश्न हैं या आगे आने की संभावना है, वही प्रश्न दिए गए हैं। और फ्रेंड्स, इस सेट को प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप lucent book से थ्योरी पढ़ सकते हैं। यदि वैसे थ्योरी पढ़ते हैं तो क्वेश्चंस आपको साथ साथ याद हो जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, चंदेरी का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो मेदिनी राय और बाबर के बीच ये चंदेरी का युद्ध हुआ था। और ये कब हुआ था? तो 29 जनवरी 1528 ईस्वी को हुआ था। चंदेरी का युद्ध में बाबर की विजयी हुई थी।
यह मेदिनी राय और बाबर के बीच हुआ, तो इसमें बाबर की विजय हुई थी। फ्रेंड्स, यदि वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारी मेहनत आपको पसंद आई हो अपने दोस्तों के बीच व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पर अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। तो यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।